फ्रेंड्स, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बर्फ़ी स्टिच भी कहते हैं। ये देखिए, इसे आप लेडीज़ cardigan में, gents half sweater, full sweater में डाल सकते हैं। ये बनकर बहुत ही प्यारा लगता है। ये देखिए, आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और बनकर बहुत ही सॉफ्ट ये देखिए ये डिज़ाइन बनता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो टेन के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे ए स्टिच के लिए। और ये जो डिज़ाइन है ये टोटल सिक्सटीन रो का डिज़ाइन है। सिक्सटीन रो के बाद ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं ये डिज़ाइन कैसे बनेगा। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने फोर्टी टू फंदे लिए हैं। फोर्टी फंदे टेन के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं ए स्टिच के लिए। और नीचे से मैंने ये बॉर्डर बनाया हुआ है। तो चलिए देखते हैं, ये इसकी बेस रो है। यहाँ पर हम इसकी टू बेस रो बनाएंगे जो हमने सिर्फ एक बार ही बनानी है, दोबारा इसको रिपीट नहीं करना है। ये देखिए, ए स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। अब देखिए आगे ये दो फंदे लेंगे और दो फंदों को एक साथ सीधा बुनेंगे। दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अभी इनको हमने सिलाई पर से उतारना नहीं है। ये एक फंदा जो सेकंड फंदा है इसको ऐसे लेंगे और फर्स्ट फंदे के दोबारा से फिर से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, अब इसे ड्रॉप करेंगे। ये देखिए, फिर से ऐसे ही दो फंदे एक साथ लेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक साथ बुनते हुए, फिर सेकंड फंदा ऐसे पीछे करेंगे और फिर से फर्स्ट फंदे को दोबारा से सीधा बुनेंगे। ऐसे ही हम ये सारी रो कंप्लीट करेंगे। एक बात का आपने ध्यान रखना है कि आपने इसको थोड़ा सा लूज़ हाथ से बुनना है, ज़्यादा टाइट इस डिज़ाइन को आपने नहीं बुनना है। ये देखिए, ऐसे दो फंदों का एक फंदा आगे की साइड से बनाएंगे, फिर फर्स्ट फंदा फिर से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, इस डिज़ाइन को आपने राइट साइड में ही अप्लाई करना है। जब भी ये स्टार्ट होगा तो राइट साइड में स्टार्ट होगा ये डिज़ाइन। ये इसकी राइट साइड है। ये देखिए ए स्टिच सीधा बुन लेंगे। इसकी first row base row complete हो गई है। सेकंड रो रॉन्ग साइड, ये भी इसकी बेस रो है। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। इसकी सारी जो रॉन्ग साइड होगी वो उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनेगी। तो नेक्स्ट हम आपको इसकी रॉन्ग साइड नहीं बताएंगे, ये उल्टे फंदों के साथ ही इसकी सभी बैक रो बनेंगी। ये देखिए फ्रेंड, हमारी टू बेस रो हमने बना ली है। अब इस रो से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ये देखिए ए स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब देखिए फिर से फोर टाइम हम दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और पहला फंदा फिर से दोबारा से बुनेंगे। देखिए दो फंदों का एक फंदा, फिर फर्स्ट फंदा एक, फिर से दो फंदों का एक फंदा, ये देखिए, और फिर फर्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। दो, दो फंदों का एक फंदा, फिर फर्स्ट फंदा, तीन, दो फंदों का एक फंदा, फिर फर्स्ट फंदा, चार। ये देखिए यहाँ पर हमने ये फोर टाइम दो फंदों का एक फंदा और फिर फर्स्ट फंदा बुना है। अब पहले हम इस साइड को बुन रहे थे, अब एक फंदा इस साइड को बनाएंगे। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, टर्न कर लेंगे और फिर देखिए अब हमने क्या करना है, ये बैक लूप से पहले हम सेकंड फंदा बुनेंगे। ये देखिए बैक लूप से पहले सेकंड फंदा, सीधा बुन लेंगे। फिर दोनों फंदों को एक साथ लेंगे और दो फंदों का एक फंदा बनाते हुए सीधा बुन लेंगे, ड्रॉप करेंगे। ये देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसे ही आगे रिपीट करेंगे। देखिए इसमें हमने पहले फोर फंदे बनाए इस साइड को और एक फंदा इस साइड को बनाया है। तो फिर से देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर पहला फंदा वन, दो फंदों का एक फंदा, फिर पहला फंदा टू, दो फंदों का एक फंदा, फिर पहला फंदा थ्री, फिर से दो फंदों का एक फंदा, फिर पहला फंदा फोर। ये देखिए वन टू थ्री फोर। अब इस साइड को बनाएंगे, इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे और पहले हम पीछे की साइड से बैक लूप से, ये देखिए पहले हमने सिंगल फंदा ही इसका बुनना है। ये देखिए पीछे की साइड से ऐसे ऐसे इसे लेंगे और सिंगल फंदे को सीधा बुन लेंगे। फिर ये दोनों फंदे एक साथ लेंगे, ये देखिए एक साथ दोनों फंदे लेंगे और दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए ये हमारा टेन फंदों का पैटर्न है। फिर से इसे ही रिपीट करेंगे। फिर देखिए दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, वन टू थ्री फोर। अब इस साइड से पहले बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, फाइव। ये देखिए फिर से ऐसे ही आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा और फिर सिंगल फंदा, वन टू थ्री फोर। ये देखिए और ये हमारे पास सिंगल फंदा है, इसे सिंगल ही बुन लेंगे, लास्ट का फंदा भी सीधा ही बुनेंगे। ये देखिए ये हमारी फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। थर्ड रॉ है और राइट साइड है, एज स्टिच ऐसे ही उतारेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने पहले इस साइड को बना रहे थे, अब इस साइड को स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फिर से ऐसे फंदा उतारेंगे, टर्न करेंगे, पहले हम अपना सेकंड फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब इस साइड को हमारा डिज़ाइन जाएगा और ये वाले हमारे जो फंदे हैं इस साइड को जो जा रहे थे वो कम हो जाएंगे। पहले हमने ये फोर फंदे फोर रो बुनी थी, ये देखिए वन टू थ्री फोर। अब इस रो में हम थ्री रो बुनेंगे। फिर से देखिए इस साइड को बुनेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर एक फंदा आगे वाला सिंगल बुनेंगे, फिर से दो फंदों का एक फंदा, फिर आगे वाला सिंगल फंदा बुनेंगे। ये देखिए दो रो होगी, फिर दो फंदों का एक फंदा, आगे वाला सीधा फंदा, तीन हो गई। अब देखिए यहाँ पर हमने इस साइड को ये बनाया था, तो अब ये देखिए इस साइड को ये डिक्रीज़ होती जाएंगी ये वाली रो, और ये वाली इंक्रीज़ होंगी। तो फिर से ऐसे उतारेंगे, टर्न कर लेंगे, पहले सेकंड फंदा बुनेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से ये देखिए स्टार्टिंग का ऐसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। फिर से देखिए ऐसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, पहले पीछे की साइड से सेकंड फंदा बुनेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर थ्री टाइम इस साइड को बुनेंगे। ये देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, थ्री। अब इस साइड को बुनेंगे तो इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे और पीछे की साइड से बैक लूप से सेकंड फंदा पहले बुन लेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए फिर से इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा बुनेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब थ्री टाइम इस साइड को बुनेंगे, दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, वन, दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, टू, दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, थ्री। ये देखिए थ्री टाइम हो गया। हम टू टाइम इस तरफ को बुनेंगे, इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, वन। ये देखिए टर्न करेंगे, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, टू।
अब थ्री टाइम को फिर से इस तरफ को बुनेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, थ्री। अब इस तरफ को बुनेंगे, इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, पहले सेकंड फंदा बैक लूप से, फिर दो फंदों का एक फंदा, एस स्टिच सीधा बुन लेंगे। ये देखिए थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। फिफ्थ रो है राइट साइड, ये देखिए एस स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से इस तरफ को हम इसको बनाएंगे, ऐसे उतारेंगे, टर्न कर लेंगे और बैक लूप से सेकंड फंदा पहले बुनेंगे, फिर दो फंदों का एक फंदा बना देंगे। अब देखिए यहाँ पर पहले हमने तीन रो बनाई थी, अब टू रो बनेंगी इस तरफ को और थ्री रो इस तरफ को बनेंगी। तो देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सिंगल बुन लेंगे, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा। देखिए ये टू रो हो गई हैं। अब इस तरफ को हम थ्री रो बनाएंगे। पहले हमने टू रो बनाई थी, इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, फिर से उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए ये टू रो हो गई। फिर उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, ये थ्री रो हो गई। अब देखिए स्टार्टिंग के ये फोर फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसे ही आगे रिपीट करेंगे। इस तरफ को हम टू टाइम बनाएंगे और थ्री टाइम इस तरफ को बनाएंगे। ये देखिए आगे की तरफ से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, आगे की तरफ से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा, ये टू रो हो गई। इस तरफ को थ्री रो बनाएंगे, उतारेंगे, टर्न करेंगे, पहले सेकंड फंदा बैक लूप से, फिर दो फंदों का एक फंदा बैक लूप से, फिर उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा बैक लूप से, फिर थ्री टाइम सेकंड फंदा बैक लूप से सीधा, फिर दो फंदों का एक फंदा सीधा बुनेंगे बैक लूप से। ये देखिए फिर से ऐसे ही आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फिर सिंगल फंदा टू। अब देखिए बैक लूप से सेकंड फंदा, और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन, बैक लूप से सेकंड फंदा सीधा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, फिर से बैक लूप से सेकंड फंदा सीधा, ये देखिए, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, सिंगल फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, सिंगल फंदा सीधा, टू टाइम। अब इस तरफ को उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, लास्ट में एक फंदा है इसे सीधा बुनेंगे, एस स्टिच भी सीधा ही। रो फिफ्थ कंप्लीट हो गई है, रॉन्ग साइड सेम ही बुनेंगे। सेवन्थ रो है राइट साइड। अब देखिए एस स्टिच ऐसे ही उतारेंगे। अब देखिए इस साइड में अब हमारी टू रो जाएंगी, इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, पहले सेकंड फंदा बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर फिर से सेकंड फंदा पहले बुनेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए दो बार हम इस तरफ को बुनेंगे। अब यहाँ पर हमारी एक रो ही रह गई है, तो आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने जब पैटर्न स्टार्ट किया था तो यहाँ पर एक रो हमारी इस तरफ को जा रही थी और फोर रो इस तरफ को जा रही थी। अब इस तरफ को हमारी एक रो जा रही है और इस तरफ को हमारी फोर रो जाएंगी। अब देखिए फिर इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा बुनेंगे, फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू, उतारेंगे, टर्न करेंगे, सेकंड फंदा बैक लूप से सीधा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, फोर। ये देखिए स्टार्टिंग के फाइव फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, फिर वन टाइम आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब फोर टाइम इस तरफ को बुनेंगे, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, वन, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, फोर। ये देखिए इस तरफ को हमारे ये फंदे डिक्रीज़ हो रहे हैं और इस तरफ को इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, इसे टर्न कर लेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन टू थ्री फोर। फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन। अब इस तरफ को जाएंगे, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, दो फंदों का एक फंदा, एस स्टिच सीधा। ये देखिए रो सेवन कंप्लीट हो गई है। नाइन्थ रो है राइट साइड, एस स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब देखिए फिर से इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए अब यहाँ पर ये वाली रो जा रही है यहाँ पर और ये वाली इस तरफ को, ये दोनों देखिए एक एक जगह पर इकट्ठे हो गए हैं ये वाले फंदे। तो अब इस तरफ को हम इसे स्टार्ट करेंगे। ये देखिए जब हमने इसे स्टार्ट किया था तो फोर रो हमारी इस तरफ को जा रही थी और एक रो इस तरफ को जा रही थी। अब यहाँ पर एक रो इस तरफ को जाएगी और फोर रो इस तरफ को जाएगी। अब पहले यहाँ पर हमारे ये फंदे इंक्रीज़ हो रहे थे और ये वाले फंदे डिक्रीज़ हो रहे थे। अब ये वाले फंदे डिक्रीज़ होंगे और इसको इस तरफ को इंक्रीज़ होंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। अब ये देखिए ये दोनों फंदे यहाँ पर एक साथ हो गए हैं। तो अब आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये देखिए अब इस तरफ को हमारी एक रो जाएगी और फोर रो इस तरफ को जाएंगी। इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, दो फंदों का एक फंदा, टू, बैक लूप से सेकंड फंदा, दो फंदों का एक फंदा, थ्री, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, थ्री, फिर सॉरी फोर फंदे। यहाँ पर हमारी फोर रो हो गई हैं। स्टार्टिंग के फोर फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। देखिए यहाँ पर ये दो फंदे एक साथ आ रहे हैं, तो फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर फर्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। अब फोर रो इस तरफ को बुनेंगे, इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, दो, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, तीन, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, चार। ये देखिए फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, वन, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, टू, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, थ्री, बैक लूप से सेकंड फंदा, फिर दो फंदों का एक फंदा, फोर। फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन। अब बैक लूप से सेकंड फंदा, दो फंदों का एक फंदा, वन, बैक लूप से सेकंड फंदा, दो फंदों का एक फंदा, टू। ये देखिए लास्ट में एक फंदा है, इसे सीधा ही बुनेंगे, एस स्टिच भी सीधा ही। रो नाइन कंप्लीट हो गई है। रो इलेवन राइट साइड। अब देखिए एस स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू। अब देखिए यहाँ पर फिर से ये दो, देखिए दो फंदे हमारे यहाँ पर एक साथ आ गए हैं। ये देखिए ये वाली रो और ये वाली रो। और फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, वन। अब देखिए यहाँ पर ये वाले आगे की साइड से दो फंदे एक साथ बुनेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। देखिए अब इस तरफ को हमारी टू रो हो गई हैं। अब इस तरफ को हमारी थ्री रो जाएंगी। अब ये वाली इंक्रीज होंगी और ये वाली डिक्रीज होंगी। इसे उतारेंगे, टर्न करेंगे, फिर से बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन। ये देखिए स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसे ही आगे रिपीट करेंगे। इसमें दो बार इस तरफ को बुनेंगे और तीन बार इस तरफ को बुनेंगे। तो फिर देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, सेकंड टाइम आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। ये देखिए दो बार, अब तीन बार दूसरी तरफ को, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, थ्री। ये देखिए फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, थ्री। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, फिर उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, बैक लूप से सेकंड फंदा, दो फंदों का एक फंदा, ए स्टिच सीधा। ये देखिए रो इलेवन कंप्लीट हो गई है। रो थर्टीन राइट साइड, ये देखिए ए स्टिच ऐसे ही उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू, फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास थ्री रो हो गई हैं और अब इस तरफ को हमारी टू रो जाएंगी। पहले थ्री रो थी, अब इस रो में टू रो जाएंगी। बैक लूप से एक फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक सीधा फंदा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू। स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। आगे इसे रिपीट करेंगे। इसमें हमने देखिए थ्री टाइम इस तरफ को हमारी रो जा रही है और टू टाइम इस तरफ को हमारी रो जा रही है। फिर से देखिए थ्री टाइम अब इस तरफ को हमारी रो जाएंगी। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री। उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री। फिर टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, टू। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री। उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, एज स्टिच भी सीधा ही। रो थर्टीन कंप्लीट हो गई है। Row fifteen right side S stitch ऐसे ही उतारेंगे। अब देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, फोर। ये देखिए अब फिर से इस तरफ को हमने फोर रो बना ली है। जब हमने स्टार्ट किया था तब भी हमारी इस तरफ को फोर रो थी, अब फिर से फोर रो हो गई हैं। अब इस तरफ को इस तरफ को हमारी एक रो जाएगी। उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा, सीधा बुन लेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए स्टार्टिंग का ऐसे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, वन। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, टू। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, फोर। टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, वन। एक बार इस तरफ को अब बुनेंगे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, फोर। उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, थ्री। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, फोर। फिर से उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एस स्टिच सीधा। ये देखिए रो फिफ्टीन कंप्लीट हो गई है। ये देखिए फ्रेंड हमारी सिक्सटीन रो कंप्लीट हो गई है और हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one to sixteen row repeat करते जाएंगे और ये डिज़ाइन बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है फ्रेंड। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend.